Hello everyone, so guys word of the day का सीरीज है, देखते हैं आज का वर्ड कौन सा है। गाइस आज का जो वर्ड है इसे हम कहते हैं cock a snook. ये पूरा एक इडियम है, cock a snook. कैसे पढ़ेंगे? Cock a snook. इसका मतलब क्या होता है गाइस? देखिए यह लिखा है कि to do something intentionally to show you have no respect for someone और समथिंग। तो टू do something intentionally का मतलब है कि आप जानबूझकर कुछ ऐसा करते हैं टू शो, ये दिखाने के लिए you have no respect for someone और समथिंग, कि भाई आप किसी की इज्जत नहीं करते हैं। ओके, कोई भी चीज़ है, अगर आप ऐसा कुछ दिखाते हैं कि यार मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, हटना यार मैं इसकी रिस्पेक्ट नहीं करता, it means you are cocking a snook at that person और एट that thing. देखिए एग्जाम्पल दिखाता हूं, आपके समझ में आएगा cock a snook क्या है। जैसे यहां पर लिखा हुआ है कि he never misses a chance to cock a snook at modern art. अब यहां पर बात हो रही है मॉडर्न आर्ट की। मान लीजिए कि कोई आपके सामने कोई बहुत बेहतरीन आर्ट लेकर आया, कोई पेंटिंग लेकर आया, और आप कुछ ऐसा कर रहे हैं कि इससे पता चले कि यार इस पेंटिंग को ना रिस्पेक्ट नहीं दे रहा बंदा, ये इज्जत नहीं दे रहा, इसकी एकदम वट लगा के रखे हुए, मतलब इसको एक you know एक नेग्लेक्ट कर रहा है, यूं समझ लो, वो रिस्पेक्ट नहीं दिखा रहा है। It means you are cocking a snook at that modern art. कोई कल्चर है, कहीं पर कोई रूल्स है, कोई ट्रेडिशन है, कोई कस्टम है, ओके, कोई रिचुअल है। मान लीजिए कोई फंक्शन होता है, कोई रिचुअल्स होते हैं जो होते हैं, और आप उस उसको रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हो। It means you are cocking a snook at that ritual, you are cocking a snook at that tradition. समझ में आ रहा है cock a snook क्या होता है? और एग्जाम्पल देखिए, don't don't you cock a snook at my instructions. मान लीजिए किसी ने आपको इंस्ट्रक्शन दिए कि सुनो ये करना है, ये करना है, और आप <laughs> उसके इंस्ट्रक्शन को मतलब एक रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हो, उसको वैल्यू नहीं कर रहे हो कि हटना यार ये तो बोलता रहता है। It means what, you are cocking a snook at his instructions. यहाँ कह रहा है कि I am I am your superior, मैं तुम्हारा सुपीरियर हूं। Don't you cock a snook at my instruction, मेरे इंस्ट्रक्शन को की कभी अवहेलना मत करना। कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि मुझे ऐसा लगे कि अच्छा तुम मेरे इंस्ट्रक्शन, मैंने जो रूल्स रेगुलेशंस बनाए हैं उसकी तुम धज्जियां उड़ा रहे हो, उस पर तुम अटेंशन पे नहीं कर रहे हो। Don't cock a snook. अब समझ में आ रहा है आपके? देखिए, he cocked a snook at the traffic cop and tore up the ticket. ये इसका मतलब ये है कि कोई ट्रैफिक कॉप आया, कोई ट्रैफिक पुलिस आया, उसने आपको टिकट थमा दिया कि चल भाई तेरा चालान है, हाँ, और आपने ऐसे चालान को फाड़ दिया। It means आपने उसको रिस्पेक्ट नहीं किया, आपने उसको इग्नोर किया कि हट ना यार मुझे फर्क नहीं पड़ता, चल हट। It means what, you cocked a snook at the traffic cop.
आपने उसको रिस्पेक्ट नहीं दी, उसकी वैल्यू नहीं की। अब तो क्लियर हो रहा होगा। The boy cocked a snook at the park attendant and walked on the grass. मान लो कि जो पार्क का अटेंडेंट होता है, जो कोई सिक्योरिटी पर्सनल, कोई गार्ड होगा, उसने बोला भाई घास पे नहीं चलना है। आपने बोला अच्छा नहीं चलना है, चल हट तेरी ऐसी की तैसी, आपने चलना शुरू किया। इट मीन्स आपने उसके बात को महत्व नहीं दिया, उसकी अवहेलना कर दी। It means you cocked a snook at that guard और एट हिज इंस्ट्रक्शन. बिल्कुल clear. Those rich boys were cocking a snook at the forces of law and order. भाई कुछ अमीर लड़के थे, वो लॉ, लॉ एंड ऑर्डर की तो धज्जियां उड़ा रहे थे। They were cocking a snook. Clear है? एक छोटा सा, छोटी सी क्लिपिंग दिखाता हूँ, इसकी, इसका इस्तेमाल होता है। मैं कोई ऐसा कभी भी शब्द नहीं लाता हूँ कि कहीं से डिक्शनरी से उठाया आपको दे दिया। मैं हमेशा वो लाता हूँ जो वाकई इस्तेमाल होते हैं स्पोकन इंग्लिश में। देखिए गाइस,
Violating every provision of the law. I'm sure the courts are watching. And cocking a snook at the courts. And cocking a snook at the courts.
तो आपके समझ में आ गया होगा कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए please. Okay, so see you in another episode. Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.